साल दोज़ार साथ आठ की आॉस्ट्रेलिया सिरीज में हरभजन सिंग और एंड्रिव साइमेंट्स के बीच हुए विवाद को कौन भूल सकता है? वो विवाद इतना बढ़ गया था कि दोनों देशों के क्रिकट सम्मंधों पर खत्रा मंडराने लगा था उस घटना को इतने साल बीच जाने के बावजूद इस विवाद ने हरभजन का पीछा नहीं छोड़ा है हाला कि खुद हरभजन का कहना है कि इसे जरूरत से जादा तूल दिया गया शुकरवार को अपने 40-वे जनम दिन के मौके पर नवभरण टाइम्स के साथ खास बातचीत में उन्होंने कहा जो हुआ उसे जरूरत से जादा हवा दी गई मामला वही का वही ग्राउंड पर सुलच सकता था मैदान में 100 चीज़ें ऐसी होती हैं जो मैच रफरी या मीडिया तक नहीं पहुंचती मैदान पर खिलाडी एक दूसरे को स्लेज करते हैं तो उसको मीडिया तक लेकर नहीं जाते मगर उस मामले को ऐसा बना दिया गया जैसे की वर्ल्ड वार थ्री हो इतनी बड़ी बात नहीं थी हरबजन हला कि मानते हैं कि जो कुछ भी हुआ वो सही तो नहीं था क्योंकि उस टूर को लोग गलत बज़ों से याद रखते हैं हम उस टूर की उपलबधियों को जादा याद नहीं करते जबकि भारत ने पर्थ में टेस्ट मैच जीता था हमारे दौर में पहली बार वहां बंडे सिरीज जीती गई थी क्या हरबजन की इस बारे में कभी आस्ट्रिलिया के क्रिकटरों से बाचीत हुई हम सभी का मानना है कि चीजें तब की तब वहीं पर रोक देनी चाहिए थी हमें से कोई नहीं चाहता कि इस तरह का विवाद हो जिस पर उम्र भर जवाब देना पड़े आज मैं कह सकता हूँ कि व्यक्तिगत तोर पर हम में से किसी को भी कोई समस्या नहीं थी औरना अब है मैदान पर जब आप देश का प्रतनिधित्व करते हैं तो कई बार इस तरह की बहस और गर्मा गर्मी हो जाती है आज हम सभी दोस्त हैं हम यही सोचते हैं कि जिन्दगी को हेंजॉय करना चाहिए मैं किसी के साथ इरश्या नहीं रखता और मुझे लगता है कि इन में से तीनों मेरे साथ इरश्या नहीं रखते उस घटना के बाद हम जब जब मिले हैं बहुत हस कर मिले हैं और अच्छा वक्त बिताया है NBT Online की रिपोर्ट